Hello dear friends, welcome to my channel my unique academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग स्टडी करेंगे एक बहुत ही फेमस पोयम और बहुत ही इंटरेस्टिंग पोयम है Night of the Scorpion. Night of the Scorpion जो पोयम है इसको लिखा गया है Nissim Ezekiel के द्वारा। Nissim Ezekiel, बहुत लोग इसको बोलते हैं Nissim Ezekiel, Ezekiel बोलते हैं, तो मेरा बोलने का तरीका अलग है, मैं इसको पढ़ता हूँ Nissim Ezekiel, अच्छा लगता है, आसानी रहती है। The Night of the Scorpion is composed by Nissim Ezekiel. Composed का मतलब लिखा गया है। तो इस पोयम को मैं आपको लाइन बाय लाइन पढ़ाऊँगा, एक एक वर्ड, एक एक लाइन की मीनिंग बता दूंगा। मतलब अगर आपने एक बार यहाँ से पोएम पढ़ लिया तो कहीं भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं, और इतनी आसान लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊंगा कि आप किसी को भी समझा सकते हैं। मेरा पढ़ाने का तरीका आप जानते हैं कि जब भी मैं कोई पोएम पढ़ाता हूँ तो सबसे पहले उसकी समरी डिस्कस करता हूँ। तो इसकी समरी मैं सबसे पहले आपको बताऊँगा, और समरी को आपको, अ, बहुत ध्यान से पढ़ना है, because summary में पूरी स्टोरी आ जाती है। अगर आपने समरी ध्यान से पढ़ लिया तो यकीन मानिए आप ट्राई करना पोएम घर पे खुद पढ़ लेंगे, लेकिन मैं पढ़ाऊँगा फिर भी। ओके, तो चलिए हम लोग summary of the poem discuss करते हैं। और Night of the Scorpion क्या है, कौन सी कहानी है, चलिए हम लोग थोड़ा सा जानते हैं। देखिए ये पूरी समरी है, ये समरी मैं आपको पढ़ाऊँगा, लेकिन मैं थोड़ा सा कहानी बता भी देता हूँ हिंदी में। देखिए इस कहानी में होता क्या है, Nissim Ezekiel अपने बचपन की एक कहानी का वर्णन करते हैं। उनके साथ एक घटना घटी, उनके साथ क्या, उनकी माता के साथ वो घटना घटी थी। तो Nissim Ezekiel उस घटना का वर्णन करते हैं, उस रात का। हुआ क्या, रात का समय था और दस घंटे से लगातार बारिश हो रही थी। Nissim Ezekiel, उनके माता-पिता घर में थे। अब दस घंटे से लगातार बारिश हो रही थी और, और आपको पता है कि जब बारिश होती है तो सांप, बिच्छू ये सब बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तभी क्या हुआ, एक बिच्छू बारिश से बचने के लिए Nissim Ezekiel के घर में घुस गया और एक जा करके एक चावल के गट्ठर या फिर हम बोरा कह सकते हैं उसके नीचे बैठ गया। अब जैसे ही Nissim Ezekiel की माँ चावल निकालने जाती है, कोई काम करने जाती है, अंधेरे का समय था, तो पहले के समय में लाइट भी नहीं होती थी, तो जैसे ही जाती है Nissim Ezekiel की माँ, वो बिच्छू उनकी माँ को काट लेता है। उसके बाद क्या-क्या प्रक्रिया होती, पड़ोसी आते हैं, वो क्या-क्या सुझाव देते हैं, तंत्र मंत्र जादू टोना जो भी वो बताते हैं, उन सारी चीज़ों का वर्णन यहाँ पर किया गया है। वही कहानी Nissim Ezekiel बताते हैं कि ये मेरे बचपन की कहानी है, जब मेरी माँ को एक बिच्छू ने काट लिया था रात में, और उस समय क्या कंडीशन, क्या परिस्थिति बनी, वही सब बताया गया है। ओके, तो चलिए अब हम लोग समरी को पढ़ते हैं।
तो आप लोग ध्यान से समझना इस समरी को। In Night of the Scorpion, Night of the Scorpion में, यानी जो पोएम है इसमें, द स्पीकर टेल्स, स्पीकर बताता है, स्पीकर का मतलब पोएट, स्पीकर टेल्स, स्पीकर बताता है, ए स्टोरी, एक कहानी, फ्रॉम हिज चाइल्डहुड, अपने बचपन की, इन विच, जिसमें, his mother was bitten by a scorpion, जिसमें इसकी माता को एक बिच्छू के द्वारा काट लिया गया था। यानी ये जो Night of the Scorpion poem है, Night of the Scorpion means बिच्छू वाली रात। ये जो बिच्छू वाली रात नामक पोयम है, इस पोयम में कवि बताता है उस कहानी के बारे में, यानी अपनी बचपन की एक कहानी के बारे में बताता है जिस कहानी में इसकी माता जी को एक बिच्छू ने काट लिया था। इन विच, जिसमें, his mother was bitten by a scorpion, जिसमें इसकी माता को एक बिच्छू के द्वारा बिट कर लिया गया था। बिट का मतलब काटना। The poem begins with a simple declaration, ये जो पोएम है एक सिंपल डिक्लेरेशन के साथ स्टार्ट होती है। बिगिंस का मतलब शुरुआत होना। द पोएम बिगिंस, पोएम की शुरुआत होती है विद ए सिंपल डिक्लेरेशन, एक साधारण सेंटेंस के साथ। डिक्लेरेशन मीन्स आप कह सकते हैं कोई कथन या सेंटेंस, वाक्य। एक सिंपल सेंटेंस के साथ इसकी शुरुआत होती है। और वो सेंटेंस कौन सा है? I remember the night my mother was stung by a scorpion. I remember the night, कवि कहते हैं मुझे वो रात याद है, माई मदर वॉज स्टंग, जब मेरी माता जी को डंक मार दिया गया था, बाई ए स्कॉर्पियन, एक बिच्छू के द्वारा। स्टंग का मतलब डंक मारना, यानी इसी लाइन से इस पोएम की स्टार्टिंग हो जाती है। कौन सा लाइन है? I remember the night my mother was stung by scorpion, मुझे आज भी वो रात याद है जब मेरी माता को एक बिच्छू ने डंक मार दिया था। The scorpion had entered the speaker's home, बिच्छू ने क्या किया था? इंटर्ड, प्रवेश किया था, द स्पीकर्स होम, स्पीकर के घर में, यानी पोएट के घर में। अब क्यों प्रवेश किया? ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि क्यों प्रवेश किया? बिकॉज, क्योंकि, इट वांटेड, ये चाहता था कौन? बिच्छू। बिच्छू चाहता था टू हाइड, छिपना, फ्रॉम द रेन, बारिश से, बारिश से बचना चाहता था, छिपना चाहता था। मैंने बताया दस घंटे से लगातार बारिश हो रही थी, और ये भी मैंने बताया कि जब बारिश होती है तो सांप, बिच्छू और ऐसे जानवर अपने बिलों से बाहर निकलते हैं। तो उसी से बचने के लिए, बारिश से बचने के लिए बिच्छू ने इनके घर में प्रवेश किया, घुस गया। It wanted to hide from the rain, ये बारिश से छिपना चाहता था बिच्छू। When it bit, जब इसने काटा, द स्पीकर्स मदर, स्पीकर की माता को, यानी पोएट की माता को। जब भी स्पीकर बोलूँ तो आप समझ जाइए poet, okay. When it bit, जब इसने काटा, द स्पीकर्स मदर, स्पीकर की माता को, इट वॉज हाइडिंग बीनीथ, तो ये छिपा हुआ था, बीनीथ का मतलब के नीचे, a sack of rice, sorry rice, a sack of rice, चावल की बोरी के नीचे। सैक का मतलब गट्ठर या बोरी आप कह सकते हैं, राइस का मतलब चावल, बीनीथ का मतलब के नीचे, हाइडिंग का मतलब छिपना। इट वॉज हाइडिंग, ये छिपा हुआ था, बीनीथ के नीचे, ए सैक ऑफ राइस, चावल के बोरे के नीचे या चावल के गट्ठर के नीचे। और जब इसकी माता जाती है चावल लेने या कोई काम करने अंधेरे में, तो डंक ये मार देता है बिच्छू। आगे देखिए, the speaker describes the incident. Incident का मतलब घटना, डिस्क्राइब का मतलब वर्णन करना। स्पीकर वर्णन करता है, स्पीकर डिस्क्राइब्स द इंसिडेंट, उस घटना की। The speaker describes the incident, speaker उस घटना का वर्णन करता है, इन विच, जिस घटना में, इन विच का मतलब जिसमें, यानी जिस घटना में, the scorpion stings his mother, scorpion ने इसकी माता को डंक मार दिया था, काट लिया था, डस लिया था, कुछ भी बोलिए। यानी स्पीकर उस घटना का वर्णन करते हैं जिस घटना में इनकी माता को एक बिच्छू ने काट लिया था। Without mentioning his mother at all, बिना अपनी माता को वर्णन, वर्णित करते हुए, यानी अपनी माता का वर्णन ज़्यादा नहीं करते हैं। विदाउट मेंशनिंग, बिना मेंशन किए हुए, हिज मदर, अपनी माता का, एट ऑल, मतलब ज़्यादातर वो अपनी माता का वर्णन नहीं करते हैं इस कहानी में। किस पर फोकस करते हैं? ही इंस्टेड, इसके बजाय ही फोकस, वो फोकस करते हैं ऑन द scorpion, scorpion पर, and what he did immediately afterward, और फिर उसके बाद उन्होंने क्या किया इस पर। यानी कि जो Nissim Ezekiel हैं ये उस घटना का वर्णन करते हैं जब इसकी माता, जब इनकी माता को एक बिच्छू ने काट लिया था, और उस घटना में अपनी जा-, अपनी माता का ज़्यादा वर्णन नहीं करते हैं, बल्कि वर्णन किसका करते हैं? बिच्छू पर, और किस पर? जो इन्होंने किया, काटने के बाद जो इन्होंने किया, काम किया, जो कुछ हुआ, उस पर ये फोकस करते हैं। वही लिखा है यहाँ पर, ही फोकसेस, वो फोकस करते हैं ऑन द scorpion, scorpion पर, and what he did immediately afterward, और क्या उन्होंने काटने के बाद किया। इमीडिएटली मतलब तुरंत, आफ्टरवर्ड का मतलब उसके, यानी उसके बाद उन्होंने क्या किया उसके बारे में वर्णन करते हैं, तो आपको समझ में आ गया होगा। अब किया क्या बिच्छू ने, जब बिच्छू ने काट लिया तो हुआ क्या उस समय? Parting with his poison flesh of diabolic tail in the dark room. क्या किया? पार्टिंग निकाल दिया, अलग कर दिया। पार्टिंग का मतलब अलग करना, पॉइजन का मतलब जहर, फ्लैश का मतलब निकाल करके, of diabolic tail, diabolic tail का मतलब जो उसका डंक है, पूंछ जो है, उससे क्या किया, अपने जहर को निकाल करके अलग कर दिया। पार्टिंग अलग कर दिया, विद इस पॉइजन अपने जहर को, फ्लैश निकाल करके, of diabolic tail, diabolic tail से यानी अपने डंक से जहर को निकाल करके अलग कर दिया और कहाँ डाल दिया, उसके माँ के शरीर में, इन द डार्क रूम, उसी अंधेरे कमरे में। और फिर क्या किया, ही रिस्क्ड, उसने रिस्क लिया, यानी बिच्छू ने रिस्क लिया, खतरा मोल लिया, द रेन अगेन, और फिर वो बारिश में दोबारा चला गया। अब क्यों चला गया, क्यों उसने खतरा मोल लिया? क्योंकि बिच्छू को पता था कि अब चूँकि मैंने इसकी माता को काट लिया है, डस लिया है, तो अब ये लोग हमें खोजेंगे और मार देंगे, इसलिए निकल लो पतली गली। बिच्छू ने सोचा और फुर्र हो गया। अब जब उसकी माता जी को बिच्छू ने काट लिया तो फिर क्या-क्या हुआ, लोग क्या-क्या एडवाइस दे रहे हैं, वो ये सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई हैं। After the speaker's mother was bitten, यानी कि उसकी माता को काटने के बाद द स्पीकर नोटिस, स्पीकर ने नोटिस किया, सॉरी नोट्स, नोट्स नोटिस एक ही है, ओके, दोनों का मतलब एक ही होता है, तो चाहे नोटिस कीजिए या नोट। तो after the speaker's mother was bitten, यानी स्पीकर के मदर के काटे जाने के बाद द स्पीकर नोट्स, स्पीकर ने नोट किया, ध्यान दिया, दैट की people went to his mother side, poor people went, poor people गए, टू हिज मदर साइड, उसकी माता के किनारे, लाइक की तरह, स्वाम्स का मतलब झुंड, ऑफ फ्लाइज मक्खियों की, यानी मक्खियों की झुंड की तरह गरीब लोग, बेचारे लोग उसकी माता के किनारे चले गए। जब बिच्छू ने काट लिया और बिच्छू भाग गया तो उसके बाद क्या हुआ, पड़ोसी के लोग, गांव के लोग आए और like a swarms of flies, मक्खियों के झुंड की तरह उसकी माता के साइड में चले गए, किनारे इकट्ठे हो गए। वही कह रहे पुअर पीपुल वेंट, गरीब लोग चले गए, टू हिज मदर साइड, उसकी माता के किनारे, लाइक की तरह, स्वार्म्स ऑफ फ्लाइज, मक्खियों के झुंड की तरह। और क्या करने लगे, बजिंग, भिनभिनाने लगे। होता नहीं जब दस बारह लोग इकट्ठे हो जाते हैं तो तमाम तरह की बातें करने लगते हैं, कोई कह रहा है ये दवा ले लो, कोई कह रहा है ये झाड़ फूक मारो, कोई कह रहा है वो करो। तो बजिंग, भिनभिनाने लगे, बात करने लगे। विद क्रिश्चियनिटी, ईसाई वाली, मतलब क्रिश्चियनिटी का मतलब ईसाइयत आप कह सकते हैं। जैसे हिंदू धर्म में बहुत जादू टोने अंधविश्वास है, वैसे ईसाई में भी है। तो क्रिश्चियनिटी की बात करने लगे, ईसाई धर्म की बात करने लगे, एंड होपिंग और आशा करने लगे, यानी भगवान को मनाने लगे, to kill one of their visions of शैतान। यहाँ देखिए शैतान को इंग्लिश में शैतान ही बोलते हैं। किस लिए होप कर रहे थे? होपिंग आशा कर रहे थे, टू किल मर जाने की, one of their visions of शैतान, जो वो एक शैतान है। शैतान किसको कहा गया? बिच्छू को। यानी जिस शैतान ने पोइट की माता को काटा था उसके मर जाने की सब लोग आशा करने लगे। The peasants look for the scorpion on their hands and knees with lanterns. Peasants यानी छोटे-छोटे जो किसान थे, लुक फॉर, लुक फॉर का मतलब सर्च करने लगे, ढूँढने लगे the scorpion बिच्छू को, कि बिच्छू कहाँ गया। On their hands and knees with lanterns, अपने हाथ पैर चलाने लगे और लालटेन हाथ में लिए हुए थे। लालटेन का मतलब आप जानते हैं, पहले के गाँव में लाइटें नहीं होती थी, बिजली, तो लालटेन होता था, मिट्टी के तेल से जलता था। तो लालटेन को हाथ में लिए और फिर हाथ पैर अपना चलाने लगे, ढूँढने लगे। Their wish is to find the scorpion quickly, उनकी इच्छा है कि वो जल्दी से स्कॉर्पियन को पा लें, ढूंढ लें। Their wish उनकी इच्छा, इज़ है टू फाइंड पा लेने की, the scorpion बिच्छू को, क्विकली का मतलब तुरंत, यानी बिच्छू को तुरंत पा लेने की उनकी इच्छा है। Because क्योंकि अब वो, अ, जो, अ, गांव के लोग हैं वे लोग चाहते हैं कि बिच्छू तुरंत मिल जाए, उनको ढूंढ रहे हैं तो, क्योंकि because क्योंकि they believe वे लोग विश्वास करते थे, विश्वास करते हैं, that every movement कि प्रत्येक क्षण, सॉरी मूवमेंट है प्रत्येक चाल, मूवमेंट का मतलब चाल, प्रत्येक चाल the scorpion makes जो स्कॉर्पियन चलेगा। गांव के लोग क्या मानते हैं कि प्रत्येक चाल जब स्कॉर्पियन चलेगा विदाउट गेटिंग किल्ड, बिना मरे हुए, यानी मरा नहीं है मान लीजिए और वो बिच्छू चल रहा है, तो जितने कदम वो चलेगा, अफेक्ट्स the speakers mother, तो क्या करेगा, स्पीकर की माता को अफेक्ट करेगा, प्रभावित करेगा। तो अब गांव के लोग ये मानते थे, अभी आगे कहा गया विद एवरी मूवमेंट यानी प्रत्येक कदम के साथ, प्रत्येक स्टेप के साथ, the scorpion made जो स्कॉर्पियन चलेगा, his poison moved in mother's blood, तो उसका जो जहर है वो भी इनकी माता के ब्लड में चलेगा। His poison उसका जहर, मूव्ड चलेगा, इन मदर्स ब्लड मदर के खून में। They said उन्होंने कहा, यानी गांव के लोगों ने कहा। अब देखिए गांव के लोगों की मान्यता है भारत में खास करके कि जब बिच्छू किसी को काट लेता है तो जितना देर वो बिच्छू चलेगा जितना दूर, वैसे वैसे क्या होगा कि उसका जो जहर है वो बॉडी में फैलता जाएगा। तो लोग सोच रहे थे कि ये बिच्छू ना चले, रुक जाए या मर जाए। तो वह कह रहे प्रत्येक movement that the scorpion made, जो बिच्छू चलेगा, मेड करेगा मतलब करेगा, मूवमेंट का मतलब चाल, यानी जितनी चाल वो चलेगा, his poison moved in mother's blood, उतना जहर उसकी माता के बॉडी में, ब्लड में फैलेगा। अब आगे देखिए, the peasants begin to share good wishes for speaker, for the speaker's mother, hoping that the scorpion will die that night और at least it sit still. The peasants begin, किसानों ने शुरू कर दिया, टू शेयर, शेयर करना, गुड विशेस, गुड विशेस का मतलब प्रार्थनाएं, यानी किसानों ने प्रार्थना करना शुरू कर दिया for the speaker's mother, speaker की माता के लिए। अब सारे जो किसान थे, गरीब लोग थे, वे प्रार्थना करने लगे इस, अ, पोइट की माता के लिए। अब क्या प्रार्थना कर रहे थे? होपिंग, आशा कर रहे थे, दैट कि the scorpion will die, scorpion मर जाए, यानी बिच्छू जो है वो मर जाए, दैट नाइट, उसी रात, और या एटलीस्ट कम से कम सिट, बैठ जाए, स्टिल शांत। या तो वो बिच्छू उसी रात मर जाए या मरे ना तो कम से कम शांत बैठ जाए। स्टिल का मतलब यहाँ पर शांत, क्योंकि वो जैसे जैसे चलेगा जहर बढ़ता जाएगा। That the sins of her past life will be burned away, और इससे क्या होगा, ये भी मान्यता है गांव के लोगों की कि इससे जो आपने पास्ट में जैसे जैसे आपको दर्द होगा, सब लोग उसकी माता को कह रहे थे कि जितना ही आपको दर्द होगा, that the sins of her past life, आपके पहले के जीवन के सारे पाप विल बी बर्नड अवे, धुल जाएंगे, नष्ट हो जाएंगे। जितने भी आपने पाप किए, उसकी माता को सब लोग गांव वाले कहने लगे कि जितना आपको दर्द हो रहा है, इससे क्या होगा कि आपका जो पहले का जो भी आपसे गलतियां हुई, पाप हुए, सब धुल जाएंगे। एंड और that she may return to an even better life, और आपको एक अच्छा जीवन मिलेगा, आप एक अच्छे जीवन में रिटर्न करेंगे, वापसी करेंगे, इन हर नेक्स्ट लाइफ, अपने अगले जन्म में, यानी जब अगला ज-, जन्म आपको मिलेगा तो आप अच्छे से वापसी करेंगे, एक अच्छा जीवन आपको मिलेगा। बिकॉज ऑफ हर सफरिंग, क्योंकि आप इस समय क्या कर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं, जो झेल रहे हैं कठिनाई, इससे क्या होगा, दो चीज़ें होंगी, एक तो आपका जो पास्ट का पाप है वो आपका ख़त्म हो जाएगा, और दूसरा जो आपका नेक्स्ट जीवन होगा वो बहुत ही अच्छा होगा, बेटर होगा, यानी आपको बेटर लाइफ मिलेगा। तो उसकी माता को सब लोग संतावना देने लगे कि चिंता मत करो माता जी, गांव वाले कहने लगे कि ये जो दर्द आप सह, सह रही हैं, इससे आपके पुराने पाप नष्ट हो जाएंगे और आपको अगले जन्म में एक अच्छा जीवन मिलेगा। मतलब सब लोग मानने लगे कि अगर बिच्छू मरा नहीं तो इसकी माता दर्द से मर जाएंगी। तो सब लोग बताने लगे कि ऐसा ऐसा होगा।
चलिए थोड़ा सा एक और पढ़ लेते हैं, एक दो चार लाइन है, इसके बाद हम लोग शायद इस वीडियो को स्टॉप कर दें, ओके, क्योंकि ये काफ़ी लॉन्ग वीडियो हो गए। The peasants continue making wishes for the mother's speaker's mother. The peasants किसान लोग, कंटिन्यू लगातार, मेकिंग विशेस प्रार्थना करे जा रहे थे, for the speaker's mother, speaker की माता के लिए, यानी पोएट की माता के लिए किसान लगातार प्रार्थना कर रहे थे। विशिंग और इच्छा कर रहे थे, दैट कि द फोर्सेस ऑफ इविल, जो बुरी शक्तियां हैं, माइट बी डिमिनिश्ड, वो नष्ट हो जाएं, by the speaker's mother pain, speaker के मदर के दर्द से, यानी जैसे जैसे इसका दर्द खत्म होगा उसी के साथ जो बुरी शक्तियां हैं वो भी नष्ट हो जाएं। अब लोग ऐसा मानते हैं कि ज़रूर आपने कुछ गलत काम किया होगा, वही भुगत रही है, तो ऐसा मानते हैं गांव के लोग। तो वही गांव के लोग कहते हैं कि हम आशा करते हैं, विश करते हैं, इच्छा करते हैं कि आपके सारे पाप इसी दर्द के साथ ख़त्म हो जाए। डिमिनिश्ड का मतलब ख़त्म होना। They sat on the floor around the speaker's mother, वे फर्श पर बैठ जाते हैं। दे सैट, वो बैठ गए गांव के लोग, ऑन द फ्लोर फर्श पर, round the speaker's mother, speaker की माता के चारों ओर। होपिंग आशा कर रहे थे, that the scorpion's bite was, sorry, hoping आशा कर रहे थे, दैट की द स्कॉर्पियंस बाइट, यानी स्कॉर्पियन ने जो काटा था वो निशान, वुड प्यूरिफाई हर, उनको क्या करेगा, पवित्र कर देगा। प्योरीफाई का मतलब पवित्र कर देगा, यानी कि जो भी पाप हैं वो सब धुल जाएंगे। गांव के लोग ये इच्छा कर रहे थे, ये आशा कर रहे थे कि स्कॉर्पियन के काटने से, स्कॉर्पियन के बाइट करने से उसकी माँ पवित्र हो जाएंगी। With the peace of understanding each on each face, और एक दूसरे से बातें अपनी साझा कर रहे थे। अंडरस्टैंडिंग थी उन लोग की, धारणा थी, एक मान्यता थी। ओके, सब लोग एक दूसरे के फेस को देख रहे थे और सुझाव ले रहे थे कि हाँ सही कह रहे हो भाई। तो वही अंडरस्टैंडिंग का मतलब एक दूसरे से समझ रहे थे, ऑन ईच फेस, एक दूसरे की तरफ फेस करके। ओके, तो सभी लोग शांत थे, बैठे थे, कह रहे थे भाई आप सही कह रहे हैं, इससे क्या होगा कि जो इसकी माता का दर्द है नष्ट होगा तो उसी के साथ सारे पाप भी नष्ट हो जाएंगे। ओके, तो इतना हम लोग पढ़ते हैं और इसका नेक्स्ट पार्ट जो समरी है, नेक्स्ट पार्ट अभी मैं तुरंत बना दूंगा और उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप मेरे चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। ओके, तो ये अगर पोएम पसंद आ रही है, इसकी समरी थोड़ा सा आपको अच्छा लग रहा है तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।